सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम।
सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम।
आदर्श शिक्षण संस्थान द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत और अभिनंदन। आज हम कक्षा चतुर्थी विषय पर्यावरण अध्याय छः पेड़ पौधे की देखभाल भाग फर्स्ट कालांश ग्यारह के बारे में अध्ययन करेंगे। हमारे आसपास अनेक प्रकार के पेड़ पौधे दिखाई देते हैं। उसमें बहुत सारे पेड़ होते हैं। वो वो पेड़ नीम का पेड़, पीपल का पेड़, खजूर का पेड़, नारियल का पेड़, देवदार का पेड़, इमली का पेड़, बरगद का पेड़, आम का पेड़ आदि होते हैं। ठीक उसी प्रकार छोटे पौधे भी होते हैं, जिसमें मनी प्लांट और तुलसी का पौधा प्रमुख हैं। ऐसे तो मतलब बहुत सारे छोटे छोटे पेड़ पौधे उगते हैं, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण है वह है मनी प्लांट और तुलसी का पौधा। पेड़ पौधे के अनेक भाग होते हैं। सबसे पहले जड़, तना, शाखा, पत्ती, फल, फूल होते हैं। लेकिन इसमें जो सबसे प्रमुख है वह है जड़, तना और पत्ती। ऐसे तो पेड़ पौधे अनेक प्रकार के होते हैं, लेकिन उसमें कुछ खास पेड़ पौधे होते हैं जिससे हमें फल की प्राप्ति होती है। फल अमरूद और नारियल और आम, केला, इमली व संतरे का फल है। पेड़ तो अनेक प्रकार के होते हैं, लेकिन उसमें कुछ प्रमुख पेड़ भी होते हैं, वो अपनी विशेषता को बताते हैं। जैसा कि बरगद का पेड़, बरगद के पेड़ में जड़ें ज़मीन के अंदर भी होती है और ज़मीन के बाहर भी होती है और ये सबसे बड़ा पेड़ है। इसी प्रकार एक दूसरा पेड़ है जिसकी कुछ विशेषता है और वह रेगिस्तान का वृक्ष कहलाता है और ये खेजड़ी है। खेजड़ी में बिना पानी के भी वह अधिक समय तक जीवित रह सकता है, उसको अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें जो खिचड़ी होती है उसकी जो संगरी होती है वह सब्ज़ी बनाने के लिए काम में ली जाती है और उसकी जो पत्ती होती है उसको खाने के लिए अनेक प्रकार के जानवर भी होते हैं जो बड़े चाव से खाते हैं और वह सूखे होते हैं।
मनुष्य पेड़ पौधे पर निर्भर होता है और पेड़ पौधे भी मनुष्य के ऊपर निर्भर रहते हैं, क्योंकि मनुष्य पेड़ पौधे को उगाता है और साथ साथ में इसकी देखभाल भी करता है। पेड़ पौधे मनुष्य के लिए अधिक लाभदायक है और वह हर प्रकार की मदद करता है। पेड़ पौधे से अनेक प्रकार के लाभ होते हैं। पेड़ पौधे हमें छाया, फल, फूल और भोजन प्रदान करता है और उसके साथ साथ में शुद्ध हवा भी देता है और ये वर्षा होने में सबसे प्रमुख सहायक बनता है। पेड़ पौधे का उपयोग हम घर पर बनी वस्तुओं के लिए भी करते हैं, जिसमें दरवाजे, खिड़की, मेज, टेबल, कुर्सी अनेक प्रकार की चीज़ें लकड़ी से बनते हैं और वह लकड़ी हमें पेड़ पौधे से ही प्राप्त होती है। इसके साथ साथ पेड़ पौधे को हरा सोना भी कहा जाता है, क्योंकि यह बहुत मूल्यवान संपदा है। ये धरती पर जीवन प्रदान करने वाली ऑक्सीजन तथा पानी प्रदान करने वाला मुख्य साधन पेड़ ही है। ऑक्सीजन प्रदान करने का कार्य और कोई नहीं कर सकता। पेड़ों के बिना पानी की व्यवस्था करना नामुमकिन। इसके साथ साथ में भी इसका महत्व भी महत्वपूर्ण है। पेड़ पर्यावरण को संतुलन बनाए रखते हैं और पेड़ में हमें अनाज, सब्ज़ियाँ और फल प्राप्त होते हैं और पेड़ हमें शुद्ध हवा देते हैं और ये पृथ्वी पर जो तापमान होता है उसको बढ़ने में भी रोकता है। हम अधिकतर देखते हैं कि तेज़ हवा में अधिकांश पेड़ पौधे उखड़ क्यों नहीं जाते हैं, क्योंकि जो ज़मीन में बड़े पेड़ होते हैं या ज़मीन के ऊपर बड़े पेड़ होते हैं उसकी जड़ें भी बड़ी होती है और वह ज़मीन की ओर पूरा खींच लेती है और इसके साथ साथ में अन्य प्रकार की जड़ें एक दूसरे तक फैलती रहती है। पेड़ पौधे हमारे लिए बहुत उपयोगी है और पेड़ पौधे हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। इसकी जानकारी हमें सभी को देनी चाहिए। पेड़ पौधे से हमें घरेलू अनेक प्रकार की जो सामग्री होती है उसे बनाने के लिए भी लकड़ी का उपयोग किया जाता है और हर वस्तु, चाहे वो खाने पीने की हो, चाहे कोई भी वस्तु हो, या तो हम पेड़ पौधे के ऊपर निर्भर रहते हैं या उसकी जो लकड़ी होती है उसको हम काम में लेते हैं या उसको बेचकर अपना जीवन यापन कर सकते हैं। आज हमने अनेक प्रकार के पेड़, नीम का पेड़, पीपल का पेड़, खजूर का पेड़, नारियल का पेड़, देवदार का पेड़, इमली का पेड़, बरगद का पेड़, आम का पेड़ और अनेक प्रकार के पौधे, शीशम के पौधे सागवान, लकड़ी, अशोक, खजूर और चंदन के जो पेड़ पौधे, पेड़ होते हैं, उनके बारे में हमने जानकारी प्राप्त की और उसके साथ साथ में जो छोटे पौधे होते हैं, मनी प्लांट और तुलसी का पौधा और अनेक प्रकार के जो छोटे पौधे होते हैं, उसके बारे में हमने जानकारी प्राप्त की। उसके साथ साथ में हमने ये भी जानकारी प्राप्त की क्योंकि जो हमारे जो पेड़ होते हैं, उससे हमें अनेक प्रकार के फल भी प्राप्त होते हैं। उसमें पपीता, नाशपाती, नारियल, खजूर, सेब, इमली, आम आदि हैं। इस प्रकार हमने आज पेड़ पौधों के बारे में जानकारी प्राप्त की और उसकी देखभाल कैसे करते हैं, देखभाल कैसे करते हैं और उसके साथ साथ में हमने ये भी जाना कि जो पेड़ पौधे होते हैं, उनसे हमें अनेक प्रकार की जड़ी बूटियाँ भी प्राप्त होती है। फिर आज हमने विशेष रूप से जाना कि हमें पेड़ से क्या लाभ है और पेड़ हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है और उसके इस प्रकार हमने आज पेड़ पौधे के बारे में विशेष जानकारी प्राप्त की और इसकी देखभाल हम कैसे करते हैं। ऐसे तो पेड़ पौधे अनेक प्रकार के होते हैं, लेकिन उसमें कुछ खास पेड़ पौधे होते हैं जिससे हमें फल की प्राप्ति होती है। फल, अमरूद और नारियल और आम, केला, इमली व संतरे का फल है। पेड़ तो अनेक प्रकार के होते हैं, लेकिन उसमें कुछ प्रमुख पेड़ भी होते हैं, वो अपनी विशेषता को बताते हैं। जैसा कि बरगद का पेड़, बरगद के पेड़ में जड़ें ज़मीन के अंदर भी होती है और ज़मीन के बाहर भी होती है और ये सबसे बड़ा पेड़ है। धन्यवाद।